दोस्तो बॉलिवूड के एक्टर विक्की कोशल नियू जनरेशन के वन अफ दी बेस्ट एक्टर्स में से एक हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको विक्की कोशल से जोड़े तीन ऐसे फैक्ट्स होताने वाला हूँ जिसे सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे दोस्तो ये बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि विक्की कोशल ने गैंग्स ओवासेपुर मुवी में ऐस असिस्टेंट डायक्टर काम किया था जिसके बाद उन्हें अनुराख कश्यम ने रमन रागप 2.0 मुवी के लिए अप्रोच किया जबकि इससे पहले कई लोगों ने उनसे कहा था कि वो ये फिल्म क्यू कर रहे हैं क्योंकि एक सपोर्टिंग रोल है लेकिन विक्की कोशल ने किसी की बात भी नहीं सुनी क्योंकि वो राजकुमार हिरानी सर के साथ काम करना चाते थे नमबा वन उरिदा सर्जिकल स्ट्राइक मोवी विक्की कोशल एक करियर की हायस ग्रोसिंग फिल्म है लेकिन आपको जानका इहरानी होगी कि इस फिल्म का डायक्टर कभी इस फिल्म को बनाना ही नहीं जाते थे असल में वो तो किसी दूसरी फिल्म पर ही काम कर रहे थे लेकिन उसी टाइम सर्जिकल स्ट्राइक हो गई जिसके बाद इन्होंने इसी टॉपिक पर एक फिल्म बनाने की सोची और विक्की कोशल को एज़ा लीडगा एक्टर काश किया और इसके बाद इस फिल्म की सक्सेस तो आप जानते ही हैं दोस्तो आपको विक्की कोशल की कौन सी मोवी अच्छी लगती है इस बात की जानकरी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दे कर जाईएगा